Hello dear student, आप सभी का स्वागत है बॉटनी के इस स्पेशल क्लास में, जिसमें हम लोग आज सीरीज़ आपको स्टार्ट करने वाले हैं बॉटनी और जियोलॉजी से रिलेटेड। तो आज जो है हम लोग मॉडल आंसर मैं आपको बताने वाली हूँ और आपको कैसे लिखना है एग्ज़ाम में उसको भी आपको एक्सप्लेन करने वाली हूँ। तो यहाँ पास जो है आपको सबसे पहले क्या करना होता है एग्ज़ाम में आपको और क्या नहीं करना है उसके बारे में भी आपको मैं बताऊंगी। तो सबसे पहले जो है हम देखते हैं बॉटनी का। और बॉटनी में जो है सब स्टूडेंट ये गलती करते हैं कि एग्ज़ाम में जाते हैं और जाने के बाद जो है क्वेश्चन को थोड़ा सा ही पढ़ लेंगे और आंसर लिखना स्टार्ट कर देते हैं। मैं मानती हूँ कि वहाँ पास टाइम का वैल्यू भी रहता है, लेकिन टाइम थोड़ा सा क्वेश्चन को ही थोड़ा सा टाइम दिया करो, उसके बाद जो है आंसर लिखना स्टार्ट किया करो। इससे मिस्टेक भी हो सकता है और आपका जो है आप लिखे कुछ और रहते हैं और बोला कुछ और रहता है, यहाँ पास आपका नंबर कट ऑफ हो सकता है। तो पहले क्वेश्चन को पढ़ लेते हैं और समझ लेते हैं कि क्वेश्चन बोलना क्या चाहता है। जीवाश्म से आप क्या समझते हैं? जीवाश्मीभवन की प्रक्रिया को समझाते हुए जीवाश्म के विभिन्न प्रकारों को लिखिए। What do you understand by fossil? Explain the process of fossilization and write different type of fossil. तो यहाँ पर जीवाश्म क्या है, जो जीवाश्म से आप क्या समझते हैं उसके बारे में आपको बताना है, और जो इसका जीवाश्मी भवन है, फॉसिलाइजेशन की प्रक्रिया है जो कैसे होती है उसको लिखना है, और इसके जितने भी टाइप्स हैं उसके बारे में आपको बताना है। तो यहाँ जो है आपको सबसे पहले क्या करना है, नेक्स्ट पेज से जो है आपको हेडिंग डालना है आंसर का, और आंसर में हेडिंग डालना है साइड में जो है synopsis का। और synopsis बहुत से जो ऐसे स्टूडेंट होते हैं जो synopsis नहीं बनाते हैं और पूरा जितने भी पूछे रहते हैं उसको लिख के तो आते हैं, लेकिन वो बोलते हैं कि मेरे को नंबर कम मिला है। तो यहाँ पास आप एक गलती करते हैं, वो है synopsis नहीं लिखने का। अगर आप synopsis नहीं लिखते हैं तो आपका नंबर कट ऑफ होता है और वहाँ पर जो है आपको कितना भी चाहे आप अच्छा लिखें आपको नंबर कट ही जाता है। तो यहाँ पास जो है आप अगर synopsis बना के लिखते हैं तो मैं आपको 100% आपको वो देती हूँ, गारंटी देती हूँ कि आपका 10 में 8-9 कम्प्लीटली आ जाएगा, क्योंकि वहाँ पास आपका हैंड राइटिंग भी मैटर करता है कुछ मैटर में, तो वहाँ पास भी आपको उसको भी अच्छे से लिखना होता है और जो डायग्राम जो है वो भी आपको अच्छा बनना चाहिए, तो वहाँ पास आपका बन सकता है। तो वहाँ पास चलो देखते हैं कि आप क्या करते हैं synopsis बना के। तो synopsis बनाने के बाद आपको क्या करना है, इंट्रोडक्शन लिखना है। इंट्रोडक्शन जो है उसका परिचय होता है कि आप जो भी टॉपिक लिख रहे हैं उसके बारे में आपको परिचय देना होता है कि वो कौन है, कहाँ से है, तो उसके बारे में। उसके बाद जो है उसका हिस्ट्री लिखना है। हिस्ट्री में क्या करना रहता है कि वो जो भी इसको डिस्कवर किया है या जिसने भी इसको बताया है उसके बारे में आपको लिखना होता है। उसके बाद उसके बारे में डेफिनेशन देना होता है, उसका जो परिभाषा है वो क्या बताता है उसके बारे में लिखना होता है। उसके बाद जो है उसकी प्रक्रिया के बारे में लिखना है, ये प्रोसेस ऑफ फॉसिलाइजेशन, उसका प्रक्रिया जो जितना भी है उसके बारे में लिखना है। तो यहाँ पर मैं एक बात और आपको बता दूँ कि आपको यहाँ पर जो है जितने भी टॉपिक और सब टॉपिक हैं उसको मेंशन करना होता है आपको किसमें, synopsis में, ताकि जो चेकर होते हैं वो यहाँ पास ही से पहले चेक करते हैं, उसके बाद आपके पीछे की तरफ जाते हैं चेक करने। तो यहाँ पास आप उनको बता दोगे कि यहाँ पास जितने भी हैं मैं ये सब चीज़ लिखी हूँ करके, तो वहाँ पर जो आप उनको कोई टेंशन नहीं होगा और वो पहले यहीं से चेक करेगा, उसके बाद सीधा पन्ना पलट के उसी में जाएगा। तो वहाँ पर जो है हम अगर उनको सुविधा दें तो वहाँ पर जो उन लोग इम्प्रेस हो जाते हैं और वहाँ पर नंबर देना स्टार्ट कर देते हैं। तो चलिए देखते हैं कि आप मॉडल आंसर जो है इसका, तो टाइप ऑफ फॉसिल लिखना है। उसके बाद जितने भी टाइप ऑफ फॉसिल में जो है हमारा एक टॉपिक है, उसमें जो सब टॉपिक जो है 6 है आपका, तो उसको भी आपको 6 टॉपिक लिखना है। फिर नेक्स्ट है आपका कंक्लूज़न। कंक्लूज़न में हम क्या लिखते हैं, निष्कर्ष लिखते हैं। तो आपको उसका निष्कर्ष बताना है, जीवाश्म का निष्कर्ष बताना है। उसके बाद सोर्स ऑफ बुक लिखना है रेफरेंस बुक में, तो आप किस सोर्स से पढ़े हो उसके बारे में आपको बताना है। तो फर्स्ट जो है आप देखते हैं इंट्रोडक्शन। इंट्रोडक्शन क्या होता है जीवाश्म का। तो जीवाश्म जो है सबसे पहले देखते हैं कि वो लैटिन भाषा से उसका विकास हुआ था, और विकास होने के बाद उसका अर्थ होता है कि उसका अर्थ होता है कि कुछ खोदना, कुछ खोदना। तो यहाँ पर जो है प्राचीन समय में पाए जाने वाले पौधों की जो जितने भी ये प्रमाणित करता है जीवाश्मों के अध्ययन से पौधों की प्रकृति का, और जो नेचुरल डिजास्टर हुआ उसके बाद जो क्या हो गया, चीज़ें सब नष्ट हो गई और पृथ्वी में जाके क्या हो गई, दब गई। दबने के बाद क्या हुआ, सभी का वो डिकम्पोजिशन नहीं हो पाया, और डिकम्पोजिशन नहीं हो पाया इससे वो चीज़ें वहीं के वहीं दब के रह गई। और रहने के बाद क्या हुआ, यहाँ पास <clears throat> उनकी जैसी जो उसकी शेप थी और साइज थी वो क्या हो गया, एक पत्थरों में जाके चिपक गया। चिपकने के बाद क्या होता है, उसका आकार वैसी बन गया। तो चलिए देखते हैं हिस्ट्री। तो हिस्ट्री जो क्या होता है, हिस्ट्री में जो भी वैज्ञानिक ने इसको डिस्कवर किया है उसका तो पहले मैं नाम बता देती हूँ। जो जुनियोफाइन नामक वैज्ञानिक है, जो ग्रीक दार्शनिक था, वो उन्होंने इसको डिस्कवर किया है जो जीवाश्म है उसको। और जो उनको भी तो ये जो है कुछ डिस्कवर कैसे करते हैं किसी भी चीज़ को, पहले जो है हम किसी चीज़ को करते रहते हैं, जैसे कि ये कुछ कर रहा होगा या तो अपने किसी कहीं पास गड्ढा खोद रहा होगा, उसको बहुत टाइम बाद की कुछ पुरानी चीज़ें उसको मिली होगी, तो वहाँ पास वो देखा होगा, उसके बाद उसको आइडिया आया होगा कि वो कैसे मतलब और किसी चीज़ जो है क्या पता अंदर में और बहुत कुछ चीज़ें होंगी वो मिल जाए ऐसा करके, तो वहाँ पास से वो स्टार्ट किया होगा मेरे मतलब हिसाब से देख लेते हैं। तो उसके बाद जो है देखते हैं थर्ड डेफिनेशन है, अति जो है अति प्राचीन कालों जो है बहुत साल लाखों जो है लाखों हजारों साल पुरानी जीवों का जो अवशेष होता है वो पृथ्वी में परतदार जो चट्टानों में दब गई, और दबने के बाद उसी को बोलते हैं हम जीवाश्म कहते हैं। तो अब प्रोसेस देख लेते हैं कि प्रोसेस ऑफ फॉसिलाइजेशन क्या है। तो वैज्ञानिकों ने दो प्रोसेस दिया है, दो चीज़ें बताई है कि कौन कौन से है उसको देखते हैं। पहला तो होता है आपका थ्योरी ऑफ मॉलिक्यूल रिप्लेसमेंट, और दूसरा जो है हमारा थ्योरी ऑफ इंफ्रेक्वेंस।
इंफ्रैक्टेशन। ओके, तो यहाँ पास जो है इसमें क्या होता है, इसमें जो है प्लांट बॉडी में जो है मॉलिक्यूल बाय मॉलिक्यूल आगे खनिज पदार्थों का जो है वो हुआ होगा, घुलित रूप में क्या हो गया, प्रिजर्व हो गया, और लिग्निन एंड सेल्यूलोस को छोड़ के जो बाकी चीज़ें क्या हो गई, प्रिजर्व हो गई। प्रिजर्व होने के बाद जो है इसी को हम लोग थ्योरी ऑफ मॉलिक्यूल रिप्लेसमेंट बोलते हैं। अब नेक्स्ट जो है इसमें क्या होता गया, थ्योरी ऑफ इंफ्रास्ट्रक्चर में इसमें जो है चीज़ें जैसे कि मिट्टी के ऊपर पहले कुछ डालते हैं, उसके बाद फिर मिट्टी डालते हैं, फिर मिट्टी डालते हैं, तो चीज़ें ऐसी इसमें हुआ होगा। इसमें इस थ्योरी के अनुसार जो है फॉसिल पौधे के चारों ओर जो है मीडियम में उपस्थित रासायनिक पदार्थों का रिप्लेसमेंट इंफ्रेक्शन सेल वॉल में दबा हुआ होगा। प्लांट रिमेंस भूमि में जितने भी रिमेंस हैं आपके वो जाके उसमें दबते गया और दबने के बाद ये वाला प्रोसेस जो है हो गया। तो उसके बाद जो है नेक्स्ट हमारा देखते हैं हम, नेक्स्ट जो हमारा टॉपिक है वो टाइप ऑफ फॉसिल। तो फॉसिल जो है के टॉपिक मतलब जो है प्रिजर्वेशन के आधार पर 6 प्रकार के होते हैं। तो पहला जो है आपका पेट्रिफिकेशन होता है। पेट्रिफिकेशन में क्या होता है, इसमें इंटरनल और पौधों के जो जितने भी इंटरनल और एक्सटर्नल स्टडी है हम लोग कर सकते हैं। और ये जो पेट्रिफिकेशन वाला जो टाइप है वो बहुत आपका सरल और अच्छा टॉपिक, अच्छा जो है जीवाश्म होता है, जिसका स्टडी करना बहुत सरल होता है, क्योंकि इसमें जो है आप इसका स्ट्रक्चर डिटेल्स भी आप देख सकते हैं। और ये जो है मॉलिक्यूल बाय मॉलिक्यूल से बनता है। तो यहाँ पास ये जो पेट्रिफिकेशन है ये बहुत अच्छा वो है जीवाश्म होता है, जिसका स्टडी हम आसानी से कर सकते हैं। नेक्स्ट जो टॉपिक है इसका आप और आपको डायग्राम भी इसका अच्छे से बनाना है और बना के आपको बताना है कि जितने भी आप इसमें मेटाजाइलम है, प्रोटोजाइलम है, जितने भी चीज़ प्रिजर्व रहे होंगे उस टाइम के, उसके बारे में आपको डायग्राम अच्छे से देना है। और वहाँ पर जो है आपको डायग्राम में पेन का यूज़ कर सकते हैं, बट आपको यहाँ पर रेड और ग्रीन पेन यूज़ नहीं करना है और विथआउट जेल वाला यहाँ पर यूज़ करना है। ओके, तो नेक्स्ट जो है हम देखते हैं, नेक्स्ट टॉपिक अपना क्या है, कास्ट का टॉपिक है और कास्ट है। नेक्स्ट जो टाइप है हमारा कास्ट है। और कास्ट में क्या होता है, कास्ट इसमें जो है कोई भी ऑर्गन्स का पार्ट नहीं दिखता है और एक होल कैविटी बन जाता है जिसमें स्ट्रक्चर दिखता है। तो यहाँ पर जो है इसका जो ओवरव्यू मैं आपको बता दूँ तो इसमें जो है इसको आप लोग पढ़ सकते हैं और पढ़ के लिख सकते हैं। यहाँ पर आपको मैं समझाने के लिए दो चीज़ें तीन चीज़ें ही बता देती हूँ कि इसमें इस फॉसिल में क्या होता है, इसका ऑर्गेनिज्म का पार्ट नहीं दिखता है और ये एक होल जैसी कैविटी बना लेता है और स्ट्रक्चर इसका उसी में दिखता है। ओके, तो नेक्स्ट जो अपना टॉपिक है इसमें भी आपको डायग्राम अच्छे से बनाना है, क्योंकि यहाँ पास आप देख सकते हैं कि एक ये प्लांट्स का एक वो है रूट है, और रूट में जो है यहाँ पास ये कास्ट का वो हुआ है। नेक्स्ट टॉपिक है आपका कॉम्प्रेशन। कॉम्प्रेशन में क्या होता है, कोई भी मटेरियल जो है रॉक के कांटेक्ट में आ जाते हैं और रॉक के कांटेक्ट में आने के बाद जो है वो फॉसिल फॉर्म में बन जाता है। और इसमें भी इसका सेलुलर डिटेल्स नहीं पता चलता है, बट थोड़ी बहुत इसकी एपिडर्मिस का पार्ट क्लियर रहता है। इसका भी आप वो देख सकते हैं डायग्राम, इसमें आपको डायग्राम भी अच्छे से बनाना है ताकि आपको नंबर भी अच्छे से मिले। नेक्स्ट जो है इसका कॉम्पैक्टेशन। ओके, तो कॉम्पैक्टेशन में क्या होता है, इस फॉसिल में हार्ड पार्ट ऑर्गेनिज्म का दब जाता है। इसमें इस फॉसिल में क्या होता है, ये जितने भी हार्ड पार्ट होते हैं प्लांट्स के वो जाके दब जाते हैं और दब जाने के बाद जो है वो कैविटी बन जाता है। इसमें कुछ होल कैविटी भी बनता है। ओके, नेक्स्ट है हमारा इम्प्रेशन। इम्प्रेशन का जो है इसमें चित्र नहीं है, लेकिन आप वहाँ पास आप देख सकते हैं। ओके, नेक्स्ट आपका टाइप है इम्प्रेशन। इम्प्रेशन में यह वो फॉसिल होता है जिसमें प्लांट का जो शेप है क्लियर दिखता है, बट इसका सेलुलर डिटेल नहीं दिखता है। ऑर्गेनिज्म जो है मटेरियल डिस्ट्रॉय हो जा रहता है। तो यहाँ पर आप इसमें देख सकते हो कि इसमें डायग्राम में आप देख सकते हैं और देख के आप उसको लिख सकते हैं। नेक्स्ट जो है हमारा 6 है जो एम्बर होता है। और एम्बर जो है ऐसा गम लाइक स्ट्रक्चर होता है जो भी इंसेक्ट जो है उसमें जाके चिपक जाता है। उसके बाद जो है प्लांट या जो भी एनिमल या प्लांट हो वो उसमें जाके चिपक जाता है। चिपकने के बाद जो है वो पूरा उसको कवर अप कर लेता है और कवर अप करके एक हार्ड स्ट्रक्चर का निर्माण करता है, जिससे इसमें जो वो कभी भी डिकम्पोज्ड नहीं हो पाता और डिकम्पोज्ड नहीं हो पाता और वो चीज़ें वैसी की वैसी बनी रहती हैं। तो यहाँ पास इसमें आप देख सकते हैं जो चित्र में जितने भी पार्ट है, जो प्लांट का पार्ट है वो जाके वहाँ पास गिर जाए रहता है और गिर के उसको पूरा कवर अप करके उसको बंद कर देता है, जो कभी डिस्ट्रॉय या डिकम्पोज्ड नहीं होता। नेक्स्ट जो है हम यहाँ पर सबका कंक्लूज़न आ गया। तो कंक्लूज़न आपको लिखना है वहाँ पास कि कैसे जितने भी हमारे जीवाश्म के topics हैं और जैसे आपको अपना कंक्लूज़न आपको खुद लिखना है कि पार्ट जो कैसे उस टाइम पे किस कारण की वजह से नेचुरल डिजास्टर आया होगा और अभी के टाइमलाइन में हमको किस चीज़ों को नहीं करना चाहिए जिससे कि ये चीज़ें दोबारा ना हो। इसके लिए आपको कंक्लूज़न आपको अपना ओपिनियन देना पड़ता है इसमें कंक्लूज़न में। ओके, अब नेक्स्ट जो और लास्ट जो टॉपिक है हमारा रेफरेंस बुक होता है और इसमें आपको लिखना होता है सोर्स ऑफ बुक, जिस सोर्स से आप पढ़े हो बुक के उसको आपको लिखना होता है विथ राइटर नेम।
तो यहाँ पास आप लिख सकते हो यूनिफाइड में जो भी SB Agarwal ने इसको लिखा है, राइट किया है, और यूपी यूनिफाइड में है जो C Pandey Jain ने लिखा है। तो ये थे हमारे ओवरऑल आज का जो टॉपिक है वो हमारा जीवाश्म फॉसिल से रिलेटेड था। ऐसे ही नेक्स्ट टॉपिक जो है आपको मैं बताऊंगी, जो अब सीरीज स्टार्ट हो चुका है यहाँ पास जूलॉजी और बॉटनी का सीरीज चलते रहेगा। और आपको कमेंट भी करना है जिस भी टॉपिक में आपको चाहिए मॉडल आंसर, आपको कमेंट करके लिखना है कि आप मेरे को इस टॉपिक में मॉडल आंसर चाहिए, ऐसे करके मैम करके मैं आपको उसी टॉपिक में आपको बताते जाऊंगी। और मैं अपना जितने भी MP question है बॉटनी और जूलॉजी से रिलेटेड आपको उसका तो सीरीज़ चलाते ही रहूँगी, लेकिन आप लोग भी कमेंट करके अपना जो टॉपिक है जिसमें आपको समझ नहीं आ रहा होगा उसको आप बता सकते हैं। तो चैनल को लाइक और शेयर सब्सक्राइब रुकना नहीं चाहिए, क्योंकि यहाँ पास मैं आपको ऐसे ही यूज़फुल और हेल्पफुल कंटेंट आपको प्रोवाइड करती रहूँगी और आपके जितने भी डाउट्स हैं उसको अब मैं क्लियर करती रहूँगी। Thank you.